जिस खिलाडी की गैन पर जड़ी थे लगातार छे चक्के यूवी की सन्यास पर उसने दिया बड़ा बयान यूवराज सिंग की सन्यास लेती ही पूरा विस्व किरकेट उनके सजदे में जुग गया किरकेट को अलविदा कहने के साथ साथ उनकी हर वो पारी फैंस की आँखों में तैनने लगी जहां अपने पराकरम के यूवी ने देश को जीत दिलाई थी एक ऐसी एतियासिक पारी उनकी बल्ले में 2060-2020 वर्ल्ड कप के दोरा निकली थी वहीं जब उन्होंने लगाता है छे गैंदों में छक्के लगाए थी सन्यास के बाद उस इंग्लिस बॉलर ने वी यूवराज को भविश्ट के लिए सुब कामना दी और साथ साथ एक बड़ा बयान भी दिया उस ओवर्ल ने गैंद बाज कर रहे इंग्लिस बॉलर इस्टूर्ड बॉर्ड ने ESPN के खास बाजचीत में कहा कि आज जो जिस तरह गैंद बाज है वो यूवराज सिंग ने 6 चकों की बज़े से ही है बॉर्ल ने कहा मैं इस समय 19 साल का था डेथ ओवर्ल ने गैंद बाज करने की कला और अनुबब मेरे पास नहीं थी यूवी गैंद को बहुत अच्छी तरह हिट कर रहे थे मैं अब भी सोचता हूँ कि 6 इसलोयर गैंद मार सकता था लेकिन अब जवर जस्त अंदाज में हिटिंग कर रहे थे मैं उन दिन को नकारात्मक रूप से देख सकता हूँ लेकिन यह सच है कि यूवराज सिंग ने 6 छपकों से मुझे अच्छा गैंद बाज बनाया था वार्ड ट्वीटर पर इंस्टाग्राम पर भी यूवराज सिंग के रिटार्मेंट की बधाई दे रहे हैं वार्ड ने अपने पोश्ट में यूवी को लेजेंड करार दिया यूवराज ने यू रचा इतियास भारत और इंग्लेंड के बीच टी टॉंटी वर्ल्ड कप का बहे मैच 19 सितंबर को डवरन में खेला गया भारत पहले खेलती हुए चार विकेट पर 218 रन का बिसाल स्कोर खड़ा किया मगर मैच का सबसे दिलचस्व मोट भारती पारी में 19 वे ओवर में आया तब इंग्लेंड की तेज गैन बाल बॉल्ड यूवराज के सामने थे और फिर जो हुआ वो सभी दर्सक सिर उठा कर देखते रहे आज की वीडियो में इतना ही मिलते अंगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार